हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Crack The Competition में। G.K. Marathon Series का आज पार्ट नंबर टू हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिसमें कि कुछ महत्वपूर्ण और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं जो कि हमारे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, सभी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स के किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, इसीलिए सेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी pdf के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है, which of the following will be India's first solar mission. तो भारत के पहले सौर मिशन का नाम बताइए। दोस्तों, सौर मिशन का अर्थ है कि सूर्य की स्टडी करने के लिए सूर्य पर भेजा जाने वाला मिशन है Aditya L one. Option number बीस का राइट आंसर है। आदित्य एल वन मिशन को 2022 में लॉन्च किया जाएगा। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। इसरो का फुल फॉर्म होता है दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और इसके डायरेक्टर हैं डॉक्टर के सिवन। डायरेक्टर का नाम याद रखिए डॉक्टर के सिवन। और दोस्तों, एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि 2020 में वॉन कर्मन अवार्ड किसको दिया गया, 2020 का जो वॉन कर्मन अवार्ड है ये भी डॉक्टर के सिवन को ही दिया गया। तो कौन सा मिशन है भारत का पहला सौर मिशन? Aditya L one. अगला प्रश्न है, Which one of the following script of ancient India was written from right to left? तो प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी? तो दोस्तों, इसका आंसर है खरोष्टी लिपि। तो प्राचीन भारत में इंडो आर्यन लिपि थी खरोष्टी लिपि, जिसको कि दाएं से बाएं की ओर लिखा जाता था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, Kalinga war was fought in the year. तो कलिंग का युद्ध 261 ईसा पूर्व 261 बीसी में लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। सन याद रखिए दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। 18 अक्टूबर के एग्जाम में भी हमसे एक ये, ये ईयर वाला क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसीलिए ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, the RTI act enacted in India on. तो राइट टू इंफॉर्मेशन, जिसको कि हम सूचना का अधिकार अधिनियम भी कहते हैं, वह भारत में कब लागू किया गया था? तो दोस्तों, भारत में इनेक्ट किया गया था 15 जून 2005 को। तो कभी-कभी डेट वाले क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो है वो 15 जून 2005 को इनेक्ट किया गया था भारत में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, Krishnadeva Raya was an emperor of which dynasty. दोस्तों, राजा कृष्णदेव राय का नाम आपने जरूर सुना होगा, वह किस वंश से संबंधित थे?
वह तुलुवा वंश के राजा थे और कहाँ राज करते थे? विजयनगर साम्राज्य पर। ठीक दोस्तों, विजयनगर एम्पायर पे उन्होंने 1509 से पंद्रह तक राज किया। और यहाँ से क्वेश्चन और पूछा जाता है दोस्तों कि जो प्रसिद्ध तेनाली रामा थे, तो आपने तेनाली रामा करेक्टर जरूर देखा होगा कहीं पर कार्टून से या फिर कॉमेडी में, तो वो क्या थे? एक तेलुगु पोएट थे। तेनाली रामा क्या थे? एक तेलुगु पोएट थे और वह कोर्ट पार्ट थे कृष्णदेव राय की। ठीक है, कृष्णदेव राय के राज दरबारी कवि थे। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, Megasthenes Indica deals with the history of. तो मेगस्थनीज एक ग्रीक हिस्टोरियन और फिलोसफर थे जिन्होंने इंडिका नाम की पुस्तक लिखी। तो अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि इंडिका पुस्तक किसने लिखी, तो मेगस्थनीज ने, जो कि एक ग्रीक फिलोसफर और हिस्टोरियन थे। वह मौर्यन इतिहास से संबंधित है। वह मौर्य काल में भारत आए थे और मौर्य काल के बारे में उन्होंने एक पुस्तक में लिखा जिसको बोला गया है इंडिका। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, मौर्यन काल से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, Which of the following contains the famous Gayatri Mantra. तो दोस्तों प्रसिद्ध गायत्री मंत्र जो है कौन से वेद से लिया गया है? तो आपको पता है वेद चार होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अर्थवेद। तो जो गायत्री मंत्र है वह ऋग्वेद से लिया गया है। और सबसे पुराना वेद कौन सा है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे एंशिएंट, सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद और यहीं से गायत्री मंत्र लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, The fundamental duties enshrined in. तो भारत की जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, मौलिक कर्तव्य हैं, वह कौन से पार्ट में एंश्राइंड हैं? तो दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं वो पार्ट फोर्थ ए में एंश्राइंड हैं। कौन से पार्ट में है? Part fourth A of Indian constitution. और कौन से आर्टिकल में आते हैं दोस्तों, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। ठीक है, ये मैं पहले बता चुका हूं, तो इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ थी उनको कॉन्स्टिट्यूशन में डाला गया और टोटल हमारी 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं। और कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन के आधार पर फंडामेंटल ड्यूटीज़ को डाला गया? स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन के आधार पर। तो ये याद रखिए, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, ठीक है, ट्रिपल एस कमेटी। अगला प्रश्न है दोस्तों, Sariska and Ranthambore are the reserve for which of the following. तो सरिस्का और रणथंबोर जो हैं ये टाइगर रिजर्व हैं, ठीक, बाघ अभ्यारण्य है जो कि राजस्थान में स्थित हैं। तो सरिस्का और रणथंबोर टाइगर रिजर्व कहाँ है? राजस्थान में है। और यह कौन से रिजर्व है दोस्तों? बाघ के लिए फेमस है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला है दोस्तों, identify the largest muscle in the human body. तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी मसल है यानी कि मांसपेशी है वह कौन सी है? तो ग्लूटियस मैक्सिमस जो है दोस्तों वह मानव की सबसे बड़ी मांसपेशी है। ठीक, सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? Option number C gluteus maximus. सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर। और सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज, कान की हड्डी जो होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, इसको ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है, Which of the following plant hormone is mainly responsible for fruit ripening? तो फलों के पकने के लिए कौन सा पादप हार्मोन जिम्मेदार होता है? ठीक है दोस्तों, तो जो फ्रूट होते हैं उनके राइपनिंग के लिए जो इथाइलिन नामक या फिर एथिलीन जो प्लांट हार्मोन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। एथिलीन की प्रेजेंस की वजह से ही जो फ्रूट होते हैं वो पकते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। एंड एथिलीन क्या होता है? एक प्लांट हार्मोन होता है। अगला प्रश्न है, curd is sour due to presence of, किसकी उपस्थिति के कारण जो दही होता है वो खट्टा होता है? तो इसका आंसर है lactic acid. Option number B, lactic acid जो है वो कर्ड में प्रेजेंट होता है, इसीलिए कर्ड खट्टा होता है दोस्तों। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दही में कौन से बैक्टीरिया पाए जाते हैं जिनके कारण दही जमता है, तो लैक्टोबैसिलस, ठीक है ना, कौन से होते हैं बैक्टीरिया? लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के कारण जो है वो दही जमता है, ये बात याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, India is developing Chabahar port in which of the following countries? तो भारत जो है किस देश में चाबहार बंदरगाह को विकसित कर रहा है या कर चुका है? तो दोस्तों इंडिया जो है ईरान में चाबहार पोर्ट बना रहा है, जिससे कि इंडिया को इंडियन ओशन में डायरेक्ट एक्सेस मिल सके। और ईरान की जो राजधानी है वह है तेहरान। कहाँ है ईरान की राजधानी? तेहरान। और यहाँ की जो करेंसी है वह है ईरानियन रियाल। क्या है दोस्तों? ईरानियन रियाल। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ईरान चाबहार पोर्ट से संबंधित है, ध्यान रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है, part eight V triple I of Indian constitution deals with. तो भारतीय संविधान का जो भाग आठ है वह किससे डील करता है? तो यूनियन टेरिटरीज या फिर केंद्र शासित प्रदेश से। तो जे एन के वाले एग्जाम के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि भाग आठ जो है किससे संबंधित है? केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी से संबंधित है। और कौन से आर्टिकल के अंदर आते हैं इसके अंदर? 239 से 242 आर्टिकल जो है ये पार्ट एट के अंतर्गत आते हैं। आर्टिकल भी याद रखिए दोस्तों दो सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस, और यह यूनियन टेरिटरीज से संबंधित है। अभी जे एंड के यूनियन टेरिटरीज के जो उपराज्यपाल हैं वह हैं मनोज सिन्हा, और लद्दाख यूनियन टेरिटरी के जो उपराज्यपाल हैं वह है राधा कृष्ण माथुर। ठीक, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, Which of the supreme law of India, basic सा क्वेश्चन है लेकिन कभी-कभी स्टूडेंट्स को गलत कर देते हैं। तो भारत का सर्वोच्च कानून कौन सा होता है? तो इसका आंसर है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। सबसे ऊपर कौन सा है हमारा सर्वो, सर्वो सर्वा जिसको बोलते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान है, उसी में सारे कानून निहित हैं और उसी से सारे कानून बनते हैं। तो सबसे सर्वो सुप्रीम लॉ कौन सा हो जाएगा? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, which five year plan is also known as Gadgil Yojana? तो किस पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के रूप में जाना जाता है? क्योंकि गाडगिल सर की अध्यक्षता में यह प्रारूप तैयार किया गया था। तो थर्ड फाइव ईयर प्लान, तीसरा पंचवर्षीय योजना जो कि 1961 से 1966 तक चली थी, ठीक है, इसी को गाडगिल योजना के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस समय पे इंडो साइनो वार यानी कि इंडिया और चाइना का वार हुआ था और उसी से जो हमको लॉस हुआ था उसको एनालिसिस करने के लिए कमेटी बनाई गई थी, तो इसीलिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, कुछ कमेटियां जो इंपॉर्टेंट होती हैं जो कि एग्जाम में रिपीटेडली पूछी जाती हैं, तो उसी के अंतर्गत ये क्वेश्चन आता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है the headquarter of International Atomic Energy Agency. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाने की बहुत संभावनाएं होती हैं। तो दोस्तों जहां पर भी एटॉमिक आ जाता है या एनर्जी आ जाता है तो उसका हेडक्वार्टर वियना में होता है। ठीक है, इंटरनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? वियना। और वियना कहाँ की राजधानी है? ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ऑस्ट्रेलिया की नहीं, ऑस्ट्रिया। ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना और इसका हेडक्वार्टर है। Option number A is right answer है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। इसी प्रकार से हम इस सीरीज को कंटिन्यू करेंगे, दस वीडियो इसमें लाएंगे, आप चैनल पे बने रहिए। और अगर आप चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, God bless you all.